नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Tandrustai Namah के साथ और मैं पलक आप सभी का स्वागत करती हूँ। दिल ऐसा वर्ड है जिस पर ना जाने कितने गाने बन चुके हैं। दिल संभल जा ज़रा, दिल दियाँ गल्लां, दिल ही तो है। मतलब कोई भी गाना जो है वो दिल शब्द के बिना अधूरा ही माना जाता है। आज हम आए हैं टैगोर हॉस्पिटल जालंधर में और हम हमारे साथ जुड़ चुके हैं Dr. Vijay Mahajan जी, जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं टैगोर हॉस्पिटल के। सर, आपका Tandrustai Namah में स्वागत है।
धन्यवाद।
तो सर, दिल जो है वो हमारी बॉडी के कौन से, मतलब किस साइड है, लेफ्ट में है या राइट में होता है?
दिल एक्चुअली ना लेफ़्ट साइड पे है ना राइट साइड पे है। दिल हमारी छाती के सेंटर में होता है।
ओके।
तो आम लोग यही समझते हैं जब बाईं तरफ दर्द हो जाए या दाईं तरफ दर्द हो जाए तो कि शायद उनके दिल में दर्द हो, हार्ट अटैक की बीमारी हुई है। ये ऐसा नहीं है, दिल छाती के सेंटर में होता है।
ओके सर ने एक
और ये भी बात, बेचारा दिल तो वैसे बे बदनाम है क्योंकि असली इमोशनल सीट तो हमारे ब्रेन में होती है, वो इफ़ेक्ट करती है, पर बदनामी बेचारे दिल की है, तभी इसके ऊपर गाने बनते हैं।
ओके ओके दिल की है हाँ, गाने बनते हैं उस पे, ऑडियंस भी दिल टूट गया, पता नहीं क्या क्या हम जैसे मतलब बोलते ही हैं कि रिंग फिंगर जो है वो दिल, हम इंगेजमेंट जब करते हैं तो वो इस फिंगर में डालते हैं, क्यों?
हाँ बन हाँ दिल टूट गया, बस सही बात, बिल्कुल।
क्योंकि इसका कनेक्शन दिल के साथ है। <laughs> और ये तो हमें चलो एक हमारी ऑडियंस को नई बात पता चली है कि दिल हमारे सेंटर में प्रेजेंट है, ना कि लेफ्ट में ना कि राइट में। तो सर, आजकल हम देख रहे हैं कि यूथ को इतनी प्रॉब्लम्स है हार्ट की, छोटी छोटी उम्र में। मतलब मैंने एक पीछे केस सुना है जहाँ पे तीन थर्ड क्लास में पढ़ती लड़की को हार्ट अटैक आया। सर, उसका रीज़न?
उसका रीज़न यही है कि हमारा लाइफ लाइफ स्टाइल है ना, वो बड़ा सीडेंटरी हो गया है। तो छोटे बच्चे भी अब देखिए आप के हर टाइम पे फास्ट फूड खाते हैं, टेलीविज़न के सामने बैठे रहते हैं, तो एक्सरसाइज नाम की चीज़ तो अब ख़त्म हो गई है। जब हम लोग बच्चे थे तो हम बाहर घूमते थे, साइकिलों पे जाते थे। अब तो बच्चे सारा दिन घर में बैठ के टीवी देखते हैं, जंक फूड खाते हैं, मोटापा बढ़ गया है। इसीलिए हर तरह की बीमारियां जो हैं, हार्ट की हुई, डायबिटीज़ हुई, ये इन बच्चों में होनी आरंभ हो रही है।
ओके, मतलब जैसे हम मेन रीज़न जैसे हम सुनते ही हैं कि लाइफस्टाइल जो है वो मेन रीज़न हो रहा है हार्ट प्रॉब्लम्स का, है ना, जैसे सर ने बताया। तो सर मतलब बच्चों को जैसे अगर छोटी एज में उनको अपने हार्ट को हेल्दी रखना है, है ना, जैसे अब हम कह ही रहे हैं, तो उन्हें क्या करना चाहिए?
जो दो चीज़ें ज़रूरी हैं, एक तो खाने पीने पे ध्यान रखना चाहिए, उनको जंक फूड तो बिल्कुल नहीं देना चाहिए, क्योंकि सबसे ख़तरनाक जो चीज़ है वो जंक फूड है। हम वेस्टर्न फूड को फॉलो कर रहे हैं, पर हमें वो छोड़ देना चाहिए। हमें स्ट्रेस देनी चाहिए, हरी सब्जियां, फ्रूट्स, ये चीज़ें ज़्यादा खाई जाएं रादर देन कि हम जंक फूड खाएं। और दूसरा, बच्चों की एक्सरसाइज ज़रूर कराएं। बैठे रहेंगे तो कोलेस्ट्रॉल की लेवल भी डाइट से बढ़ जाता है। नंबर दो, मोटापा हो जाता है, और मोटापा सब बीमारियों का जड़ है। तो इसलिए ये चीज़ें यदि हम अवॉइड करेंगे तो जो छोटी उम्र में हार्ट अटैक आ रहे हैं वो होने कम हो जाएंगे।
तो ये तो हो गई बात छोटे बच्चों की। तो अब हम बात करते हैं कि यूथ की, यूथ पे आ जाते हैं। यूथ अब जैसे 18 के अबव की एज आती है, ठीक है। वो क्या है आजकल की यूथ को है हम फिट रहना चाहते हैं, हम जिम जाएंगे, है ना। और जिम में जाके जो है हम आए दिन केस सुन रहे हैं, मीडिया में भी आए दिन ही आता है कि इस सेलेब की डेथ जो है वो हार्ट अटैक के कारण हो गई है, इस सेलेब की कार डेथ का रीज़न था वो जिम में कार्डियक अरेस्ट आ गया। तो सर इसका जिम और हार्ट का क्या कनेक्शन है?
एक्चुअली हम एक्सरसाइज जिम में जाते हैं ना, एकदम हैवी एक्सरसाइज शुरू कर देते हैं। हम ये नहीं देखते कि हमारी बॉडी कितनी एक्सरसाइज टॉलरेट कर सकती है। तो उससे क्या होता है कि हम अनअकस्टम्ड एक्सरसाइज करते हैं, तो जो हार्ट टॉलरेट नहीं करता और उसी वक्त हार्ट अटैक आ जाता है। तो हमें ग्रेजुएटेड मैनर से एक्सरसाइज करनी चाहिए, थोड़े ही एक्सरसाइज से शुरू करना चाहिए, उसको आस्ता आस्ता बढ़ाना चाहिए। और दूसरा, जिम में एक और भी ज़्यादा चीज़ है कि खाने पीने की चीज़ें जो मिलती हैं वहाँ पे पाउडर्स मिलते हैं, उनमें स्टीरॉइड्स या ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि हार्ट को नुकसान करते हैं। तो इसलिए वो था वो भी खाते रहते हैं लोग, साथ में एकदम से हैवी एक्सरसाइज कर लेते हैं और उससे उनको हार्ट अटैक होता है और वही मृत्यु हो जाती है उनकी। तो इसलिए ये पूरा ध्यान रखना चाहिए हम कि ग्रेजुएटेड मैनर से आस्ता आस्ता एक्सरसाइज शुरू करें। प्रेफरेबली एक डॉक्टर की पहले सलाह ले लें कि हमें कितनी एक्सरसाइज करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए।
तो सर आपने जैसे स्टेरॉइड्स का नाम यहाँ पे लिया, तो मैं आपको स्टेरॉइड्स तो होती हैं मेडिसिन्स, है ना, I am if I am not be wrong.
हाँ।
तो स्टेरॉइड्स से मैं मुझे अभी याद आया कि पिछले ही अभी कुछ दिन पहले स्टेरॉइड्स क्या हमारे ना घर में एक नई परंपरा चलती है, मतलब हर घर में ही चलती है कि कोई भी छोटी मोटी बीमारी है, बुखार हुआ अच्छा, या कोई बॉडी एक है, पैरासीटामोल ले लो, पैरासीटामोल खा लो। तो सर ऐसे ही अब जैसे हार्ट की है ना, हार्ट की अब हमें थोड़ी ना पता है कि हमें हार्ट की कोई रीज़न, कोई प्रॉब्लम हो रही है। पेशेंट तब भी जाएगा जब उसको ज़्यादा प्रॉब्लम, वो तब आपके पास विजिट करेगा। तो आपको लगता है कि ये जो मेडिसिन है ये ऐसे उनको ले लेनी चाहिए?
सेल्फ मेडिकेशन सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, हैं? हम कई बार हार्ट अटैक को समझते हैं कि हमारे पेट में गैस है, तो हम समझते हैं कि ये गैस की बीमारी है तो हम कोई एंटासिड दवाई पी लेंगे, पर असली में वो हार्ट अटैक चल रहा होता है। बड़े लोग हार्ट अटैक को गैस ही समझते हैं कि पेट में गैस बन रही है, और जब वो अति हो जाती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है, कई लोग खुद इतने एंटासिड लेते रहते हैं कि ये तो पेट की गैस है, पर होता हार्ट अटैक है, और इसलिए वो टाइम पे मेडिकल एड नहीं ले सकते, तो उनको मेजर हार्ट अटैक होने की वजह से उनकी मौत हो जाती है।
तो हार्ट अटैक पता कैसे चलता है कि बंदे को आने वाला, कुछ इसके स्टार्टिंग सिम्टम्स होते हैं?
दो तरह के हैं, एक तो एंजाइना बोलते हैं जिसको, वो एंजाइना होती है कि जब हम चलते हैं तो हमें या एक्सरसाइज करते हैं या चढ़ाई चढ़ते हैं, कोई काम करते हैं, तो हमारी छाती में दर्द हो जाती है। वो दर्द दोनों तरफ सेंटर में दर्द होती है, दोनों तरफ फैल सकती है, लेफ़्ट साइड पे भी राइट साइड पे भी। कई बार वो दोनों बाजू में फैल जाती है, कई बार जबाड़े में फैल जाती है, और कई बार वो सिर्फ पेट में ही होती है, ऊपर वाले हिस्से में, जिसको हम गलती से गैस समझते हैं। तो ये वाली जो हार्ट अटैक है, हार्ट की तकलीफ़ है, ये सिर्फ एक्सरसाइज करने पे होती है और इसको एंजाइना बोलते हैं। तो ये फर्स्ट इंडिकेशन है। यदि आपको ये सिम्टम है तो आपको चाहिए कि डॉक्टर की सलाह लो ताकि कहीं मेजर अटैक ना हो जाए। पर कई लोगों ने मेजॉरिटी में ये वाली पहली स्टेज नहीं आती, सीधे ही हार्ट अटैक हो जाता है। तो उसमें इंसान को बहुत ज़्यादा छाती में दर्द होती है जो सही नहीं जाती, फिर वो इसी तरह दोनों बाजुओं में या छाती की दोनों तरफ फैल जाती है और कई बार जबाड़े में फैल जाती है, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो पेट के ऊपर हिस्से में कई बार फैल जाती है। तो हम लोग उसको उसको भी फिर गैस समझते हैं। तो पर यदि हमें छाती में दर्द हो, घबराहट हो, पसीना आए, बेचैनी महसूस हो, तो हमें समझ लेना चाहिए कि ये हार्ट अटैक के लक्षण हैं और इमीडिएटली अपने आप को विश्राम की स्थिति में ले जाना चाहिए और डॉक्टर को कांटेक्ट करना चाहिए।
सर आपने बताया कि है ना हार्ट अटैक के क्या हमें स्टार्टिंग सिम्टम्स मिलते हैं, ठीक है। अब यहीं से मैं आपको पूछना चाहूँगी कि जैसे कि हम सुनते हैं कि हार्ट अटैक जो है ना, मतलब कि हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट दोनों में कैसे डिफरेंस है?
हाँ ये दोनों अलग चीज़ें हैं। अटैक तो है जब आपको दर्द हो रही है, आपको पसीना आ रहा है, घबराहट हो रही है, तो उस टाइम पे मतलब वो अटैक चल रहा है। पर कई बार क्या होता है कि दर्द होते ही शुरू से आपका हार्ट बंद हो जाता है, क्योंकि जो मेन नाड़ी हार्ट की है कई बार वो डायरेक्टली शुरू में ही बंद हो जाती है और आपको कार्डियक अरेस्ट हो जाती है और आपका हार्ट बंद हो जाता है। कार्डियक अरेस्ट वो है जिसमें एकदम से अटैक आया और आदमी की जान ख़त्म हो गई। और जो दूसरी है अटैक है, उसमें सिम्टम्स होते हैं, आपको टाइम मिल जाता है और आप अस्पताल जाके अपना इलाज करवा सकते सेव रख सकते हैं, क्योंकि आजकल ये बड़ा ज़रूरी है, टाइम बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि बड़ा टाइम हम वेस्ट कर देते हैं सोचने में और हम अस्पताल नहीं पहुंचते टाइम पे, खुद मेडिसिन लेते रहेंगे और कि हर बंदा, हर इंसान हिंदुस्तान में डॉक्टर है, जो भी आपको मिलेगा वो अपनी सलाह देगा, अपनी दवाई देगा, तो उससे बचिए।
खुद को सेफ रख सकते हैं। टाइम बहुत ज़रूरी। सोच में खुद से मेडिसिन लेते रहेंगे या कोई घर का नु, नुस्खा कहते हैं नुस्खा जिसको कहते हैं। <laughs>
यदि आपको ये तरह के सिम्टम हैं तो आप नियर बाई हॉस्पिटल में पहुंचिए और वहाँ पे आपको फर्स्ट एड लीजिए। यदि आप हार्ट वाले अस्पताल में पहुँच सकते हैं तो वो तो सबसे बढ़िया है, यदि पास है तो, नहीं तो कोई भी अस्पताल जो पास में है वहाँ पहुँचिए, वो आपको फर्स्ट एड देंगे और फिर शायद आपको वो हार्ट सेंटर में ट्रांसफ़र कर देंगे।
ओके, तो सर ने बता दिया कि हम कैसे मतलब जो है हार्ट कार्डियक अरेस्ट और हार्ट अटैक जो है वो अलग होता है। तो अब मेरा एक और क्वेश्चन है कि हमने सुना है कि मॉर्निंग में सुबह के टाइम में जो हार्ट अटैक आने के चांसेस है वो ज़्यादा होते हैं।
वो इसलिए होते हैं कि रात को तो हम सोए होते हैं, तो सवेरे काम पर जाना है तो उसकी टेंशन टेंशन होती है कि ख़ास करके फॉरेन कंट्रीज में जहाँ आपको रश करना पड़ता है, हाँ जी, वहाँ पे दिन में अटैक्स जो अर्ली मॉर्निंग अटैक्स है वो ज़्यादा आते हैं, क्योंकि या छुट्टियों के बाद दो दिन की छुट्टी करी, फिर आपको मुसीबत है कि आप तो काम पे जाना है, आप स्ट्रेस ले लेते हैं, तो उसकी वजह से चांसेस हैं कि सवेरे हार्ट अटैक जो है सवेरे के टाइम पे वो ज़्यादा आता है।
ज़्यादा ज़्यादा ओके। और अब जैसे अब मौसम चेंज हो रहा है ना, विंटर्स आ रही हैं आगे, तो एक ये भी है कि सर्दियों में जो है हार्ट अटैक का ख़तरा बढ़ जाता है।
डेफिनेटली, क्योंकि ये तो सर्दियों में जो हमारा ब्लड प्रेशर है ना वो ज़्यादा रहता है, तो वो बढ़ जाता है, तो ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ने से आपको हार्ट अटैक होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
ओके। ओके।
इसी तरह कोई भी एक्सट्रीम ऑफ वेदर है, चाहे बहुत गर्मी है और बहुत सर्दी है, तो अपने आप को प्रोटेक्ट करिए। दोनों अवस्था में खास करके सर्दी के दिनों में हार्ट अटैक आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
क्योंकि आपका ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएट करता है और आप खाने पीने की भी बात परहेजी हो जाती है, शुगर कंट्रोल नहीं होती कई बार, तो इसलिए सर्दियों में अटैक आने का चांसेस ज़्यादा होते हैं।
ओके, तो सर मतलब चलो हमने ये भी जान लिया कि सर्दियों में हार्ट अटैक क्यों आता है ना? आपने ये भी बता दिया कि जिम और हार्ट का क्या कनेक्शन है, ठीक है? अब एक छोटी सी लास्ट मेरी आपसे यही क्वेश्चन रहेगा कि आप जैसे हम आप जैसे हेल्दी हैं, ठीक है? आप हमारी ऑडियंस को कुछ ये बताना चाहेंगे कि वो खुद अपना हार्ट को हेल्दी कैसे रख सकते हैं? हार्ट अटैक आने या कार्डियक अरेस्ट से खुद को कैसे बचा सकते हैं?
ये सबसे ज़्यादा तो अपना जीवन शैली बदलनी होगी।
लाइफस्टाइल।
हमें लाइफस्टाइल सबसे ज़्यादा, हम सारे भारतीय जो हैं ये अपना पुराना लाइफस्टाइल छोड़ के वेस्टर्न लाइफस्टाइल की तरफ चल पड़े हैं। ये पिज़्ज़ाज, ये बर्गर्स, ये सारा कुछ, ये दुकानें, ये जो रेस्टोरेंट है, ये फुल रहते हैं। तो उनमें सारा कुछ कोलेस्ट्रॉल होता है, उनमें ज़्यादा होता है।
एग्जैक्ट
और हम अपना जो पुराना था कि आराम से हरी सब्जियां खानी, वहाँ वो वो छोड़ दी है।
परंपरा जिसको कह सकते हैं पुरानी है ना?
तो जबकि वो लोग अब हमारी परंपरा को अपना रहे हैं, वो वेजिटेरियन खाना खा रहे हैं, वो हरी सब्जियां फ्रूट खा रहे हैं, तो हम उल्टा कर रहे हैं।
अपना रहे हैं।
तो इसीलिए हमारे देश में
भारत में इसलिए हम सुनते हैं कि हार्ट अटैक के कारण पता नहीं कितनी मौतें होती हैं, है ना?
सब सबसे ज़्यादा इंसिडेंस सब सबसे ज़्यादा इंसिडेंस ये हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान में भी सबसे ज़्यादा इंसिडेंस कुछ उत्तरी भारत में है, खास करके पंजाब में।
डब्ल्यू एच ओ भी बोल चुका है। हिंदुस्तान। पंजाब एरिया।
पंजाब एरिया में हार्ट अटैक की इंसिडेंस पीछे हमने स्टडी करा था और देखा था कि यहाँ के लोगों में हार्ट अटैक की इंसिडेंस बाकी सारे भारतीयों में केरला को छोड़ के शायद वहाँ भी हार्ट अटैक की चांसेस ज़्यादा हैं।
हम्म हम्म।
तो पंजाबी लोग जो हैं तीन चार चीज़ों की वजह से, तो खाने पीने का तरीका, सा, साग है तो उसमें इतना घी डाल लेना, परांठी उठ के ज़रूर खानी, सवेरे एक्स्ट्रा ऑयल खाना,
ऑयल, एक्स्ट्रा ऑयल। आलू के परांठे बन गए हैं घी के साथ, एक्स्ट्रा घी, बटर, अमूल का नहीं, वो न्यूट्रिशियस जो अलग अलग घी के साथ परांठे खाने उन्होंने।
परांठे बिल्कुल। न्यूट् बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और दूसरा ये है कि यहाँ की हॉबी मेन है कि कोई बोलो आज क्या करना, चलो खाना बाहर खाएं, हैं?
बाहर खाते हैं, आलसी आलसी भी हो गए हैं।
आलसी आलसी हो गए। और गांव में भी हमने देखा कि पंजाब एक दुनिया भर में एक ऐसा स्टेट है कि जहाँ पर हार्ट अटैक की गांव में भी इंसिडेंस ज़्यादा है, क्योंकि ये लोग पहले ज़माने में मेहनत करते थे। अब ट्रैक्टर्स आ गए, बाहर के इंसान आ गए, बिहार के उधर जो इनको हेल्प करते हैं।
टेक्नोलॉजी।
तो पंजाब का जो ज़मींदार है या किसान है वो तो बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करता, और पर खाने पीने का ढंग वही है। अभी भी जाइए आप वो वहाँ पे ये साग, ये मक्खन, ये घी वगैरह डाल के खूब खाते हैं। तो इसकी वजह से डायबिटीज़ और दोनों हार्ट अटैक की इंसिडेंस पंजाब में इसलिए ज़्यादा है कि इन्होंने बिल्कुल अपना काम करना बंद कर दिया है और सारा दिन फ्री रहते हैं और शराब का दुरुपयोग वो भी पंजाब में सबसे ज़्यादा है,
वो तो। तो शराब से मैं आपको यहाँ से पूछूँगी, शराब का भी हार्ट अटैक से कोई कनेक्शन है?
बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। यदि ज़्यादा मात्रा में लिया जाए तो हार्ट अटैक के इंसिडेंस बहुत बढ़ जाते हैं।
ओके।
उसी तरह स्मोकिंग
स्मोकिंग,
से भी हार्ट अटैक के चांसेस बहुत हो जाते हैं। लैक ऑफ एक्सरसाइज हुआ, मोटापा हुआ, ये सारे, और स्ट्रेस, सब स्ट्रेस सबसे बड़ा फैक्टर है, क्योंकि अब आप कोई ले लीजिए पंजाब में, यदि वो ना भी अफोर्ड कर सके, पर यदि सामने वाले के पास छोटी कार है तो वो बड़ी कार चाहिए, यदि उनके पास छोटा ट्रैक्टर है तो बड़ा चाहे,
स्ट्रेस सबसे बड़ा। मुझे बड़ी चाहिए। <laughs> मुझे बड़ा चाहिए। वो वो कम पोजीशन पे है, मैं इतनी पे क्यों नहीं हूँ? ये सेटिस्फेक्शन नहीं है।
हाँ बस नहीं है। और यदि उसके पास छोटा घर है तो मुझे बड़ा चाहिए,
मुझे बड़ा चाहिए। <laughs> उसका ऐसा मेरा ऐसा क्यों नहीं है?
हाँ ऐसा क्यों नहीं। ये कम्पिटिटिव जो है ना, ये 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 बढ़ ज़्यादा है।
माइंडसेट। हम्म।
और दूसरी चीज़ है, हमने खुद भी यहाँ स्टडी करा था कि यहाँ के लोग इस चीज़ का भी यह है कि हॉस्टाइल बड़े हैं, एकदम से गुस्सा, जो क्रोध है ना और हॉस्टिलिटी है, ये हार्ट अटैक के बड़े इंपॉर्टेंट कारण है।
हम्म। ओके।
हाँ जी, तो इसलिए ये अभी इस स्टडी में पाया गया कि पंजाबी लोगों में आपको पता ही है, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ जाता है, जरा कार लग गई तो बिल्कुल एक दूसरे को मारने को तैयार हो जाते हैं।
गुस्सा नाक पे बैठा होता है, बच गई। <laughs> वो तो
आप साउथ इंडिया जाइए, आराम से लोग शांति से रहते हैं, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा नहीं करते।
हाँ, ये भी है। हम्म,
पर यहाँ आप रोज़ अखबार पढ़िए, छोटी छोटी बातों पे
हम्म। किसी की किससे लड़ाई होगी, किसी की किससे लड़ाई होगी।
आ, आ, जान तक लेने को तैयार हो जाते हैं।
एग्जैक्टली।
तो इसलिए ये फैक्टर जो है ना, ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट है पंजाब में, जो स्ट्रेस फैक्टर है।
ओके।
तो इसलिए इन सारे कारणों से हमारे लोगों में ये जो हार्ट अटैक के चांसेस हैं ये बढ़ रहे हैं।
ओके सर, अब हमने सब हार्ट अटैक के बारे में जान लिया, हार्ट का मतलब कैसे काम करता है, सब चीज़ें जो है मेन मेन एस्पेक्ट हमने जान लिए हैं। तो अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगी इफ़ यू डोंट माइंड कि आपको इतना टाइम हो गया है ना एज ए कार्डियोलॉजिस्ट काम करते हुए, तो आपके लिए कोई ऐसा केस था जहाँ पे आपको लगा था कि नहीं यार पेशेंट नहीं बच सकता, बट आपने बचाया उसको, और मतलब खुद पे आपको लगा कि हाँ यार मैंने भी एज ए डॉक्टर अपना कर्तव्य जो है वो पूरा किया है?
ठीक नहीं, ये बहुत आनंद आता है यदि आपका पेशेंट सीरियस अवस्था में आता है और उसकी जान जाने वाली है और आप उसको बचा लेते हो, तो ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। हाँ, दिल भी प्रसन्न होता है, मेहनत करो तो। तो इसलिए हर डॉक्टर वैसे तो ट्राई करता है कि उसका पेशेंट ठीक हो जाए, तो यदि बहुत सीरियस पेशेंट है, कई तो बिल्कुल एक पेशेंट की यहाँ पर जो पेशे से वो था, वकील था, उसका अस्पताल के अंदर घुसते घुसते ही तीन बार कार्डियक अरेस्ट हो गई, पर फिर भी हम उसको बचा सके।
बच ओके। ओके।
वो अभी तक भी प्रैक्टिस करता है, अपनी सैर करता है, प्रैक्टिस करता है।
हाँ।
तो ऐसे केस देख के हमें अच्छा लगता है कि किसी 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 की जान बची है।
अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। ऐसे डॉक्टर आपको वो एक कंफर्ट मिलता है। हाँ, मतलब कि एक कहते हैं ना वो एक लगता है कि हाँ यार हम भी अच्छे प्रोफेशन में हैं। भगवान ने कहते हैं ना भगवान का दूसरा रूप है डॉक्टर।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत अच्छा लगता है हमें कि किसी की जान बच जाए तो।
चलिए हमने जान लिया कि कार्डियक क्या है, आज हमने दिल से जुड़ी कुछ खास खास बातें जानी हैं। तो आपको हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। और मैं एक बार फिर से Dr. Vijay Mahajan सर का थैंक यू करना चाहूँगी जिन्होंने अपना प्रीशियस टाइम जो है वो Tandrustai Namah को दिया। ऐसे ही सेहत से जुड़ी अपडेट्स के लिए बने रहिए Tandrustai Namah के साथ।